Hey guys welcome back to my YouTube channel this is Sam Walker and आज के इस वीडियो के अंदर अपन Review करने वाले हैं Just Cause 4 को। तो अगर आप Just Cause 4 को खेलने का या खरीदने का प्लान बना रहे हो तो प्लीज़ इस वीडियो को पूरी देखना, क्योंकि इस वीडियो के अंदर मैंने Just Cause 4 के हर एक पार्ट को कवर किया है। अब भले वो Gameplay हो, भले वो graphics हो, भले वो इस गेम के Features हो, हर एक चीज़ मैंने इस वीडियो के अंदर कवर की है। तो प्लीज़ वीडियो को पूरी देखना, एक भी पार्ट मिस मत कर देना। तो चलो अब स्टार्ट करते हैं इस गेम को Review करना। तो चलो सबसे पहले तो अपन बात कर लेते हैं इस गेम की कुछ basic information and storyline की समरी के बारे में। तो यार जो Just Cause 4 है ना, वो एक open world action adventure game है जो कि रिलीज किया गया था फोर्थ दिसंबर 2018 के अंदर। इस गेम को डेवलप किया था एवलेंच स्टूडियोज ने एंड पब्लिश किया था स्क्वायर एनिक्स ने। बाकी ये गेम आपको Microsoft Windows, PlayStation 4 and Xbox One तीनों के तीनों मेजर प्लेटफॉर्म्स के ऊपर देखने को मिल जाएगा। तो आप जहां एंजॉय करना चाहो वहां इस गेम को एंजॉय कर सकते हो। तो यार ये तो हो गई इस गेम की कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन। अब बात करते हैं इस गेम की Storyline के समरी के बारे में। तो यार जो Just Cause 4 है ना, उसकी Storyline सेट है एक साउथ अमेरिकन कंट्री जिसका नाम है सोलीज। तो यार ये जो कंट्री है ना सोलीज, उसके ऊपर एक बुरे डिटेक्टर जिसका नाम है ऑस्कर एस्पिनोसा, उसका राज चल रहा है। तो अब अपना जो मेन प्रोटैगनिस्ट है ना रिको रोड्रिगोज, उसका गोल ये है कि वो सोलीज के लोगों को इस बुरे डिटेक्टर से बचाए एंड जितने भी मिलिट्री या गवर्नमेंट के एसेट्स वगैरह ये है ना, उनको डिस्ट्रॉय करे। तो इस गेम की जो Storyline है ना, वो एक typical Just Cause storyline है, मतलब इतनी ज्यादा इंटरेस्टिंग नहीं है तो इतनी ज्यादा बेकार भी नहीं है। तो अगर आप इस गेम को सिर्फ Storyline के लिए खरीदना चाहते हो तो I would say don't go for it, क्योंकि इस गेम की Storyline इतनी ज्यादा इंटरेस्टिंग नहीं है। बट हाँ, इतना मैं कह सकता हूँ कि इस गेम की जो Storyline है ना, उसको थोड़ा बहुत इंप्रूव किया गया है पुराने गेम्स के कंपेरिजन में। तो अगर आप ये उम्मीद कर रहे हो कि इस गेम की Storyline बहुत ही ज्यादा तगड़ी होगी तो भाई बिल्कुल भी नहीं है। इसकी Storyline बिल्कुल नॉर्मल सी है, एवरेज सी है। तो अगर आप खरीदना चाहो तो खरीद सकते हो। तो यार ये तो हो गई इस गेम की कुछ basic information and storyline की समरी। अब बात करते हैं इस गेम के Gameplay and Features के बारे में। तो यार जैसा कि मैंने आपको बताया कि जो Just Cause 4 है ना, वो एक open world action adventure game है जिसके अंदर आप कार भी चला सकते हो, ट्रक भी चला सकते हो, एयरप्लेन भी उड़ा सकते हो, शिप वगैरह ये भी चला सकते हो। मेन मिशन के साथ साथ आप साइड मिशन वगैरह ये भी कंप्लीट कर सकते हो। तो कहने का मतलब ये है कि इस गेम के अंदर भी आपको ज्यादा कुछ देखने को नहीं मिलेगा, वही Gameplay एलिमेंट्स देखने को मिलेंगे जो कि आपको पुराने गेम्स के अंदर देखने को मिले थे। बाकी अगर बात करें Features के बारे में तो भाई इसके अंदर आप सप्लाई ड्रॉप वगैरह ये भी कर सकते हो, आप नए नए लोड आउट वगैरह ये बना सकते हो, उनको इक्विप कर सकते हो, मॉडिफाई कर सकते हो। आप अपना जो कैरेक्टर है ना, उसके जो आउटफिट वगैरह ये है, गियर्स वगैरह ये है, उनको कस्टमाइज भी कर सकते हो। प्लस इसके अंदर बहुत सारे चैलेंजेस वगैरह ये है, उनको भी आप कंप्लीट कर सकते हो। बाकी अगर आप आलसी गेमर हो तो आपके लिए इसके अंदर फास्ट ट्रेवल का ऑप्शन भी है। तो यही कुछ Features इस गेम के अंदर आपको देखने को मिलेंगे। Features तो बढ़िया है, लेकिन इस गेम की जो यूआई है ना भाई, वो बहुत ही ज्यादा कंफ्यूजिंग है। एंड ऐसा इसलिए क्योंकि यार इस गेम के अंदर दबा दबा के चीजें भरी गई है। तो अब आप समझ गए होंगे कि मैं कंफ्यूजिंग क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि बहुत सारी चीजें जब स्क्रीन के ऊपर आ जाती है ना तो अपन कंफ्यूज हो जाते हैं। बाकी Gameplay के मामले में ये गेम बहुत बढ़िया है, इसके अंदर बहुत सारे इंप्रूवमेंट्स भी हुए हैं। लाइक पुराने गेम्स के जो एनिमेशन है ना, उनको थोड़ा बहुत अपग्रेड किया गया है, फिजिक्स वगैरह इनको अपग्रेड किया गया है एंड ये चीज़ मैंने नोटिस की। प्लस इस गेम के अंदर जो सबसे तगड़ा इंप्रूवमेंट है ना वो है एरियल कॉम्बैक्ट के अंदर। मतलब आपने देखा होगा कि Just Cause 2 एंड 3 के अंदर इतना ज्यादा कोई एरियल कॉम्बैक्ट नहीं था, बट भाई Just Cause 4 के अंदर जो एरियल कॉम्बैक्ट है ना भाई वो बहुत ही ज्यादा तगड़ा है। मतलब आपके पीछे पड़ जाएंगे हाथ धो के। एंड ऑनेस्टली बता रहा हूँ भाई ये चीज मैं बहुत ज्यादा मिस करता था Just Cause 3 के अंदर। अगर आप एक बार गेम को कंप्लीट कर लोगे ना Just Cause 3 में तो कोई एयर कॉम्बैक्ट वगैरह कुछ भी नहीं है, तो इस वजह से गेम बुरा लगने लग जाता है। बट Just Cause 4 के अंदर ये चीज़ फिक्स कर दी गई है जो कि रियली अप्रिशिएटिंग है। तो अगर आप इस गेम को सिर्फ Gameplay एंड Features के लिए ही खरीदना चाहते हो तो भाई डेफिनेटली वर्थ इट है। मतलब आप इस गेम को कभी भी खरीद के खेल सकते हो। तो यार ये तो हो गई gameplay, features and storyline के बारे में बातें। अब बात करते हैं इस गेम के विजुअल्स के बारे में। तो भाई विजुअल्स की अगर मैं बात करूँ तो आपको याद हो तो Just Cause 4 के फेल होने के पीछे सबसे बड़ा रीजन ही इसके विजुअल्स थे। अब मैंने विजुअल्स बोला तो ये मत सोचना कि इस गेम के graphics बेकार है। इस गेम के graphics एक नंबर है, लेकिन उनकी जो क्वालिटी है ना भाई वो बहुत ही ज्यादा बेकार है। मतलब कई जगह तो टेक्सचर ब्लरी दिख रहे हैं, पॉपअप हो रहे हैं, कई जगह graphics फटी हुई सी दिख रही है, मतलब बहुत ही ज्यादा अजीब सा गेम है ये। I know ये गेम इतना ज्यादा वाइब्रेंट नहीं है जितना Just Cause 3 था, लेकिन देखो कलर से कोई इश्यू नहीं है मुझे इस गेम के अंदर। कलर टोन इसका बहुत ही बढ़िया है, बहुत ही ज़्यादा रियलिस्टिक है। बस इस गेम के जो graphics की क्वालिटी है ना भाई वो बहुत ही ज़्यादा डाउनग्रेडेड है। आपको ये गेम ऐसा फील होगा जैसे कि आप कोई प्ले स्टेशन 2 के ज़माने का गेम खेल रहे हो। तो graphics के मामले में तो भाई ये गेम बहुत ही तगड़े तरीके से मात खा गया। भाई ऑनेस्टली बता रहा हूँ ये गेम बहुत ही ज़्यादा गॉर्जियस हो सकता था अगर इस गेम की graphics की क्वालिटी के ऊपर फोकस किया जाता तो, बट ऐसा हुआ नहीं एंड इसीलिए इस गेम को बहुत ही ज़्यादा क्रिटिसाइज किया गया। तो graphics के मामले में तो ये गेम मुझे बहुत ही ज़्यादा एवरेज लगा। बाकी अगर साउंड वगैरह इनकी बात करूँ तो साउंड बहुत ज़्यादा इंप्रूव हुए हैं पुराने गेम्स के कंपैरिजन में। लाइक जो एनवायरमेंटल साउंड वगैरह ये है ना वो अब बहुत ही ज़्यादा क्रिस्प एंड और भी ज़्यादा डिटेल्ड है। प्लस जो डायलॉग वगैरह ये है ना वो भी इंप्रूव हुए हैं, ये मैं कह सकता हूँ। बाकी अगर ऑप्टिमाइजेशन की मैं बात करूँ तो ठीक ठाक ऑप्टिमाइज्ड गेम है, आपको इतना बुरा एक्सपीरियंस देखने को नहीं मिलेगा लो एंड पीसीज के ऊपर भी। तो भाई अगर आप इस गेम को सिर्फ graphics के लिए खेलना चाहते हो तो भाई ये गेम आपके लिए बिल्कुल भी नहीं बना, आप उल्टी कर दोगे, ऐसे graphics है इस गेम के। तो मैं तो इतना ही बोलूंगा, पैसे बचाना एंड इस गेम को खरीदना ही मत अगर आप सिर्फ graphics के लिए खरीदना चाहते हो तो। तो यार ये तो हो गई gameplay, features, graphics and इन सब चीजों के बारे में बातें। अब बात करते हैं मेरे ओपिनियंस के बारे में। तो यार अगर मैं अपने ओपिनियंस की बात करूँ तो ये गेम मुझे इतना ज्यादा खास भी नहीं लगा तो इतना ज्यादा बेकार भी नहीं लगा। कई जगह पे बहुत ही ज्यादा इंप्रूवमेंट्स हुए हैं। लाइक मैंने आपको बताया था ना कि जो पुलिस वगैरह ये है ना इस गेम के अंदर वो बहुत ही ज्यादा इंप्रूव हो गई है एंड अब आपको और भी ज्यादा मजा आएगा चेज वगैरह इनके अंदर। एरियल कॉम्बैक्ट वगैरह ये भी सुधर गए हैं तो आपको एरियल कॉम्बैक्ट के अंदर भी बहुत ही ज्यादा मजा आएगा। इस गेम के जो फिजिक्स वगैरह ये है ना उनके अंदर भी बहुत सारे इंप्रूवमेंट्स आपको देखने को मिलेंगे। जो एनिमेशन वगैरह ये है ना वो भी बहुत ही ज्यादा स्मूथ हो गए हैं। जो कार के ड्राइविंग फिजिक्स वगैरह ये है ना वो भी बहुत ही ज़्यादा बढ़िया हो गए। तो ओवरऑल इस गेम के अंदर इंप्रूवमेंट्स भी हुए हैं बहुत सारे, लेकिन सबसे ज़्यादा इस गेम के अंदर आपको डाउनग्रेड देखने को मिलेंगे। लाइक जैसा कि मैंने आपको बताया graphics बहुत ही ज़्यादा डाउनग्रेडेड लग रही है। इस गेम की जो यूआई है ना वो भी बहुत ही ज़्यादा कंफ्यूजिंग है। इस गेम के अंदर आपको ग्रेनेड्स एंड पिस्टल्स भी देखने को नहीं मिलेगी, जो कि बहुत ही बड़ी बात है। बाकी जो आउटपोस्ट वगैरह ये है ना, उनको लिबरेट करना भी काइंड ऑफ रिपीटेटिव ही है। तो इसलिए मैंने बोला कि इंप्रूवमेंट्स के साथ साथ इस गेम के अंदर डाउनग्रेड भी बहुत सारे हुए हैं। एंड इन्हीं सभी चीज़ों को देख के मैं इस गेम को रेटिंग दूंगा Storyline के लिए सेवन, graphics के लिए सिक्स एंड Gameplay के लिए नाइन। मुझे लगता है कि अब तक का सबसे ज़्यादा लो रेटेड गेम है ये मेरे चैनल के ऊपर। एंड लो रेटेड क्यों है उसके बारे में अपन ऑलरेडी बात कर चुके हैं। तो देखो यार, मैं तो इतना ही बोलूंगा कि अगर आप कैजुअल फन के लिए गेम खरीदना चाहते हो तो आप खरीद सकते हो। ये गेम सेल के ऊपर आता रहता है, दो सौ तीन सौ रुपये से ज़्यादा खर्च मत करना इस गेम के ऊपर, क्योंकि ये गेम बिल्कुल भी डिजर्व नहीं करता। तो I hope कि यार ये Review वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर आपको ये Review वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, चैनल के ऊपर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना। बाकी मिलते हैं अगली वीडियो में गाइस, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।